वालियर के डब्रा में एक यूवक पर फाइरिंग करने का मामला सामने आ है, हमले में यूवक की मौत हो गई, जिसके बाद गाव में हालर तनाव पूर्ण हो गया है, इलागे में शांतिक करने की लिहाद से भारे पुलिस पोस तैनाग कर दिया गया है, बताया जा रहा है कि भंडारे में खाना खाने के दावरान यूवक की गोली मार कर हत्या की गई है, जिसके बाद गाव में तनाव को देखते हुए भारे पुलिस बलते नाग किया गया है, जानकरे मिली है कि मृत यूवक ने आरोपी की पिता से मार पिड़ की थी, इसका बदला लेने के लिए आरोपी ने उसकी बोली मार कर हत्या कर दी है, जानकर कि अमसार गाव में रहने वाले एक यूवक ने अपने पिता के रिटार्मेंट पर महामृत्य जाप कर आया था, इसके समापन पर गुद्वार को बंडारे का आजजन किया गया, इसी बंडारे भी 23 साल का परवेज भी आरोपी हेमत साहू, सहीथ उसके सभी साती मोके से फरार हो गया है, पुलीस आरोपी के तलाश के जूटी हुई है, वही काव में तलाओ के हालाग बंदे दे, भारे पुलीस बल तनाब किया गया है, बता जा रहा है कि परवेज के शवबा आज बोसमा तक किया जाएगा, आ एले एले घाएगा, वही काने एले पुलीस है, वही के जाएगा, बोसमा तरह है, भारे बंदे, यही का जाएगा।